नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो अभी देखिए यहाँ पर राख पड़ा हुआ है तो मैं इसको उठा रही हूँ, एक बाल्टी में उठाऊँगी, उसके बाद इसको हम बाहर में फेंक देंगे। तो आजकल ना थोड़ा थोड़ा सा खाना बनता है, बस खाना पीना बनता है तो फिर ज़्यादा राख का आग नहीं रहता है। तो यहाँ पर आग बुझ गया था, मैं चेक कर ले ली थी फिर भी, क्योंकि कभी कभी रह जाता है। तो हम इसको सभी को उठा लेंगे। राख का आग नहीं था, ख़त्म हो चुका था, तो सभी राख को उठा लिए हैं। दूसरे चूल्हा पर भी थोड़ा सा है तो उसे भी हम उठा लेंगे और पूरे आंगन की झाड़ू लगाएंगे। अभी दोपहर के टाइम है, बच्चे खेल रहे हैं यहीं पर, होटल वोटल सब निकल गया है। उसके बाद मैं घर आंगन की झाड़ू लगा रही थी, तो अंदर का तो झाड़ू हो गया है, बस यहाँ पर अभी झाड़ू लगानी है। और यहाँ पर राख उख है ना, सभी को फेंक देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा लिपाई करेंगे। चूल्हा की लिपाई पोताई करने के बाद यहीं पर आज खाना बनेगा, तो हम झाड़ू कर लेते हैं पूरे आंगन की। एक साइड का झाड़ू हो गया है और एक साइड का बाकी है, तो हम अभी पूरे को आंगन को झाड़ू करेंगे। यहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं, देखिए झूला में, साड़ी वाला झूला में। तो बच्चे यहाँ पर खेलते रहते हैं क्योंकि साड़ी वाला हम झूला बना दिए हैं। इधर उधर जाने से अच्छा यहीं पर खेलते हैं, क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा रहता है तो बच्चे घूमते हैं तो फिर तबीयत भी ख़राब हो जाती है, तो इसलिए हम घर पर ही झूला डाल दिए हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर हम लिपाई कर रहे हैं। चूल्हा की लिपाई पोताई करने के बाद हम थोड़ा सा लकड़ी भी लाने जाना है। लकड़ी की चूल्हा मतलब लकड़ी जलाएंगे ना तो फिर लकड़ी भी इकट्ठा करना पड़ता है। ऐसे हमारे घर की ही पेड़ पौधे काटे हुए हैं तो फिर खोजने तो नहीं जाना पड़ता है, लेकिन अंदर तो लाना पड़ेगा, तो तोड़ने के लिए जाना है, इसलिए हम पहले इसको लिपाई कर लेते हैं, उसके बाद हम जाएंगे। तो देखिए यहीं पर खाना बनेगा रात को। आजकल ना गर्मी है, गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी और भी लगता है मिट्टी के चूल्हा में खाना बनाने में, लेकिन क्या करें, बनाना तो पड़ता ही है। और यहाँ पर देखिए लिपाई पुताई होने के बाद हम कपड़े यहाँ पर ले जा रहे हैं। सभी कपड़े सूख चुके हैं, जो सूखे नहीं हैं हल्का हल्का उसको हम छोड़ देते हैं, और जो नहीं मतलब जो कच्चा नहीं है उसको हम अंदर ले जाते हैं। अभी शाम के टाइम है, देखिए कितना ज़्यादा पानी लेने के लिए आ रहे हैं। सुबह शाम में आजकल बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। गर्मी के मौसम में सभी का घर में पानी की ज़रूरत होती है नहाने धोने के लिए। यहाँ पर नहाने के लिए नहीं देते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर नहाएंगे तो फिर कचरा कचरा सा हो जाएगा, और पीते हैं पानी तो यहाँ पर नहाने धोने के लिए नहीं देते हैं।
अभी पानी लेने के लिए आए हैं, देखिए कितना सारा भीड़ है, बच्चे भी यहाँ पर खेल रहे हैं। देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा है, उसके कारण बच्चे भी इधर उधर होते हैं।
क्या हुआ उसको? काहे रो रही है? काहे रो रही है पूछो। रोशनी लकड़ी ला रही है। किधर से लकड़ी ला रही है तुम? पीछे तरफ़ गई थी लकड़ी लाने के लिए।
कपड़ा अंदर कर दिए, थोड़ा सा लकड़ी ले आए, उसके बाद हम पानी लेने के लिए आए थे। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ था, मैं भी एक डिब्बा लेकर के आई हूँ। ऐसे तो मैं पाइप बिछा करके ही अंदर ले जाती हूँ पानी, लेकिन ड्राम उराम में रहता है तो हम पीने के लिए कर लेना होता है तो हम आ जाते हैं यहीं पर। और अभी पाइप डालेंगे तो लोग भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं लेने के लिए तो इन्हें लेने में दिक्कत होगा, इसलिए हम डिब्बा पर ही लेकर के जाएँगे और खाना वाना बनाएँगे। और यहाँ पर हम भी आए थे, चांदनी भी आई थी लेने के लिए। और बहुत से लोग अभी आएँगे क्योंकि सुबह शाम में थोड़ा भीड़ होती है। आजकल गर्मी का दिन है तो सभी का घर में नहाना धोना होता है। यहाँ पर नहाने वहाने से मना करते हैं तो इसलिए अपना अपना घर पर ले जाते हैं, वहीं पर कपड़ा धोते हैं, नहाते हैं। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर शाम हो गई थी तो हम यहाँ पर खाना चढ़ाएँगे तो चूल्हा सुलगा देते हैं। उसके बाद हम बाकी के काम करेंगे। तो यहाँ पर हम कपड़े ला करके रखे हुए थे तो इसी को हम अभी फोल्ड करेंगे। खाना चढ़ा दिए, खाना के लिए पानी चढ़ाया, अभी अधन नहीं हुआ था तो हम जब तक अधन होता है तब तक हम यहाँ पर काम करते हैं। ऐसे ही लकड़ी का चूल्हा में ना यही फ़ायदा होता है कि चढ़ा लो और अपना काम करते रहो। तो देखिए अभी हम फोल्ड करते हैं, सभी के कपड़े को अलग अलग करके फोल्ड कर रहे हैं ताकि उठा करके रखने में आसानी होगी। और यहाँ पर रोशनी आ गई है, बोल रही है कि हम भी फोल्ड कर दे, तो हम बोल रहे नहीं तुम मत करो। तो ये टीवी देखती है यहीं पर। और मेरा साड़ी उड़ी भी था बहुत ज़्यादा और सभी के कपड़े थे तो सभी को हम धो लिए थे, अच्छे से सूख गया था। सभी को फोल्ड करेंगे और अपने अपने जगह पर रख देंगे। और अभी गर्मी का मौसम अभी है ही है, जब तक बारिश नहीं होती है तब तक तो बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, तो कपड़ा ज़्यादा नहीं गंदा होता है आजकल। बस जो पहने होते हैं, नहाने धोने वाला कपड़ा तो होता ही है, लेकिन जो ओढ़ने वाला पहनने वाला ये सब थोड़ा सा कम ही होते हैं। और मैं कपड़े फोल्ड किए और चावल उवल डाल करके मैं आ गई हूँ यहाँ पर, यहाँ कप बिछौना बनाने के लिए, क्योंकि अभी बच्चे सोने लगेंगे तो फिर बिछौना बना देते हैं, उसके बाद ये लोग अच्छे से सो जाएँगे। और यहाँ पर हमारा दीवार फट रहा है, देखिए नया नया दीवार है तो फिर यहाँ पर फट गए हैं, इसको हम छबाई करेंगे कभी। तो हमारा बिछौना बन गया है, अब हम चलेंगे खाना वाना बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हम चावल डाले हुए थे, ये डबक रहा है, अभी नहीं पका है, लाइट भी कट गया है। लाइट हमारा यहाँ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है दोस्तों। तो देखिए हम खाना भी चढ़ा है, तब तक हम बना देंगे सब्ज़ी। तो आलू लेकर के आए थे, आज आलू की ही सब्ज़ी बनेगी। तो हम काट लिए थे सब्ज़ी। उसके बाद देखिए तेल गरम हो गया था, प्याज डाले हैं, उसमें हम अभी डालेंगे सभी सब्ज़ी को धो करके। और हम लोग सुबह में अगले वाला वीडियो में आप लोग देखे होंगे कि कटहल तोड़े हुए थे, तो उसका बीज है ना, उसको हम बॉईल किए हुए थे तो थोड़ा सा रखे हुए हैं, उसी को डालेंगे इसमें। अभी हम आलू को डाल लेते हैं और टमाटर डाल दिए हैं साथ में, उसके बाद चला देंगे, नमक वमक डाल देंगे और इसको ढक देंगे पकने के लिए। और अभी लाइट नहीं आई है, लाइट आएगा तो बच्चे पढ़ाई करेंगे। अभी तो बैठे हुए हैं, गर्मी भी लग रही है, लेकिन क्या करें। तो देखिए अभी लाइट आ गई थी, उसके बाद यहाँ पर हम मसाला डाल दिए थे, मसाला पीस करके तैयार रखे हुए थे जब तक ये पक रहा था। उसके बाद देखिए हम पानी डालेंगे अपने परिवार के अनुसार, नमक वमक तो डाल दिए हैं, बस पानी डालनी है, इसको खदकना है और हमारा सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगा। खाना भी पक गया है और सभी होटल वोटल अंदर होगा। उसके बाद सभी के लिए हम खाना देंगे। तो खाना को एक बार ऐसे हिला देते हैं ताकि ये फरहर हो जाए। और हमारा सब्ज़ी देखिए बन के तैयार है, खदक रहा है, बहुत ही सुंदर, खाने में टेस्टी लगा था। इसमें हम कटहल के दाना भी डाले हुए हैं। तो कैसा लगा आज का वीडियो बताइएगा ज़रूर।